हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी। मेरे चैनल Laxmi's kitchen magic में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे ढोकला बनाने का एकदम नया और आसान तरीका शेयर कर रही हूँ। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले लेंगे मिक्सिंग बॉल। इसके बाद आपको लेना है बेसन। तो बेसन को आपको छान करके लेना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो दो कटोरी यहाँ पर मैंने बेसन लिया है। और फ्रेंड्स, मेजरमेंट के लिए यहाँ पर आप कोई भी कटोरी या फिर कप सेट कर लें, जिससे आपको आसानी हो जाएगी। अब जिस कटोरी से बेसन लिया है उसी कटोरी से आपको लेना है आधी कटोरी सूजी। तो सूजी यहाँ पर मैंने बारीक वाली ली है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो एक बार मिक्सी के जार में डाल करके ज़रूर चला दें। इस ढोकला को आप चाहे तो सिर्फ बेसन से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें सूजी डाला है, इससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आपको एक चौथाई चम्मच नमक डालना है और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। नमक आप चाहे तो स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आप चाहे इसे हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए, इसे मैंने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब इसका बैटर बनाना है। बैटर बनाने के लिए आपको लेना है पानी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका बैटर तैयार करेंगे। एक साथ पानी नहीं डालना है, नहीं तो इसमें लम्स हो जाएगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका स्मूथ आपको बैटर बना लेना है। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि इसका बैटर जो है गाढ़ा ही होता है, लेकिन मैंने इसमें सूजी डाला है तो अभी इसका बैटर हम पतला बनाएंगे। अगर आप सूजी इसमें नहीं डालते हैं तो बैटर इसका गाढ़ा ही बनाइएगा। तो दो से तीन चम्मच पानी इसमें और ऐड करेंगे क्योंकि अभी ये थिक लग रहा है। तो फिर से हम इसको मिक्स कर देंगे और इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह की होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं अभी पतला है, तो कंसिस्टेंसी परफेक्ट है क्योंकि मैंने इसमें सूजी डाला है और सूजी को फूलने में टाइम लगता है। अब हम इसे किसी प्लेट से ढक देते हैं और पंद्रह मिनट के लिए इसको रेस्ट पर रखेंगे ताकि सूजी हमारी बहुत ही अच्छे से फूल जाए। तो फ्रेंड्स, इसे रखते हुए पंद्रह मिनट हो चुका है। अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, सूजी बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है और मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखाती हूँ, बिल्कुल ही परफेक्ट है। ये देखिए, देख सकते हैं, आपको कंसिस्टेंसी इसी तरह की रखनी है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ढोकला बनाने का एकदम नया और आसान तरीका बता रही हूँ, जिससे झटपट से ढोकला बन करके तैयार हो जाता है। तो अब हम इसमें डालेंगे इनो। अगर आप इसमें इनो नहीं डालते हैं तो फ्रेंड्स आप इसमें डाल सकते हैं आधी कटोरी दही और आधी चम्मच बेकिंग सोडा। आपको इसमें बेकिंग पाउडर बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो यहाँ पर मैं एक इनो का पूरा ही पैकेट इसमें डाल देती हूँ।
और अगर आपके पास दही नहीं है तो आप यहाँ पे लेमन का जूस डाल सकते हैं। तो दो चम्मच आपको इसमें लेमन का जूस डालना है और बिल्कुल हल्के हाथों से आपको एक ही डायरेक्शन में इसको घुमाना है। देख सकते हैं इसको अच्छे से मिक्स करना है और आप देखेंगे जैसे जैसे आप इसको मिक्स करते जाएंगे अपने आप ये फ्लफ़ी होते चले जाएगा। और जब आपको बनाना है तभी आपको इसमें इनो डालना है, इस बात का ध्यान रखिए। जैसे ही आप इसमें इनो डालते हैं वैसे ही आप इसको स्टीम होने के लिए रख दें। तो कंसिस्टेंसी बिल्कुल ही परफेक्ट है। तो चलिए दूसरी तरफ, तो यहाँ पर आपको गैस पर कोई भी एक कढ़ाई चढ़ा देना है और इसमें डाल देंगे पानी। और उसके बाद आपको लेना है इस तरह का जाली वाला थाली जिसमें कि छेद बना होता है थाली में, वो आपको थाली ले लेने हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा, आप देख सकते हैं हल्का हल्का इसमें भाप आने लगा है। इसके बाद हम इसमें बैटर डाल देंगे। तो डायरेक्ट आपको थाली के ऊपर ही बैटर डालनी है। इसलिए मैंने कहा था कि आपको बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, क्योंकि अगर बहुत पतला रखते हैं, क्योंकि थाली के अंदर होल बना हुआ है तो उससे अपने आप ही बैटर नीचे गिरने लगेगा। तो यहाँ पर आपको देखिए फैलाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे ही मैंने बैटर को डाला अपने आप ये फैल चुका है। और ये इंस्टेंट बनने वाला ढोकला है फ्रेंड्स, इसे बनाने में कोई भी परेशानी नहीं है क्योंकि ये डायरेक्ट स्टीम होता है। अब यहाँ पर आपको एक थाली ढक देना है, तो आपको बराबर में ढकना है और 10 से 12 मिनट के लिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम में स्टीम होने देना है। तो आप देख सकते हैं इसे स्टीम होते हुए 12 मिनट हो चुका है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आपको एक टूथपिक लेना है और इससे मैं आपको चेक करके दिखा देती हूँ। और ये देखिए, देख सकते हैं बिल्कुल ही क्लीन आ रहा है। इसका मतलब ढोकला बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुका है। अगर टूथपिक में बैटर लग रहा है तो आप दो से तीन मिनट और स्टीम होने दें। यहाँ देखिए अब ये ठंडा हो चुका है, जिसे नाइफ से हम कट करके निकालेंगे, क्योंकि ये डायरेक्ट नहीं निकलता है, इसे काट करके ही निकालना पड़ता है। तो ये देखिए चम्मच की सहायता से मैंने इसे निकाल दिया है और आप देख सकते हैं कितना जालीदार ढोकला बन करके तैयार हुआ है। अगर आप इसमें ज़्यादा बैटर डालेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बनेगा, ऐसे भी ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो चलिए हम तड़का लगा देते हैं। तो तड़का के लिए यहाँ पे मैंने तड़का पेन चढ़ा दिया है, थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे राई और राई को चटकने देते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च को लंबाई में काट लिया है, बड़े बड़े टुकड़ों में ही काट लिया है। तो जैसे ही हल्का इसमें लालीपन आ जाएगा उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो एक चम्मच आपको यहाँ पर चीनी डालना है। अगर आपको मीठा पसंद नहीं होता है तो आप यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं। तो थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, मीठा वाला तड़का बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, आप ज़रूर से इस तरह से बना करके तड़का लगाइए। तो अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो जैसे ही पानी में उबाल आ जाएगा उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो देख सकते हैं पानी में उबाल आ चुका है और यहाँ मैंने ढोकला को प्लेट में निकाल दिया है। और आप देख सकते हैं झटपट में ही हमारा ढोकला कितना बढ़िया बन करके तैयार हो चुका है। और मैं दिखाती हूँ, देखिए कितना जालीदार ढोकला बना है। अगर आप बैटर ज़्यादा देते हैं तो इससे बहुत ही स्पॉन्जी ढोकला आपका बन करके तैयार होगा। तो चलिए अब हम इसमें तड़का लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं मीठा तड़का लगा रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है।
अब जब भी कभी आपको ढोकला खाने का मन हो तो आप इस तरीके से झटपट में ढोकला बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।